आरेफ राना सहाब जिनकी वज़ाए शोरज इसरह मैंने पहले अर्श किया कि निलाम घर रही है लेकिन वो गीत निगारी से भी वाबस्ता रहे वफसाना निगारी से भी वाबस्ता रहे तो वो जो है प्लीज थैंक यू आरेफ राना सहाब जो है 1969 में जब उन्हें पी टीवी जॉइन किया और 2014 में जब इतने पी टीवी वालों के साथ जिसमें यकीनन बहुत से जहन जो हैं और उनके जो कारनामे हैं वो लेजेंडरी हैं वो कैसा महसूस करते हैं और आधा कुआ जो है वो कैसा कुआ है उसके बारे में वो आपसे बात करेंगे और उसके बाद मैं क्या कहूं कि अगर ये कहा जाए कि नामवर कॉम्पेर जनाब तारिक अजीज तो अजीब सा लगेगा ये कॉम्पेरिंग के फन के लिए ये टेलिविजिन के लिए अजाज है कि तारिक अजीज उसमें तो वो आपके साथ जो है, एक मकालमा करेंगे, उन पर जो आमद होगी, कुछ दिर पहले बात हो रही थी, जो आये तो उन पर उत्रेगी, वो आपके साथ वो शेयर करेंगे. So we are very honored sir, कि आप आये. और सरकारी शेहर में हैं, तो एक चीफ केस्ट होता है, जो कि सरकार की तरफ से होता है, लेकिन ये National Book Foundation की जहानत है, चूंकि एक अदीब इसको हैट कर रहे हैं, कि उन्होंने फरीदुला खान साथ को दर्खास भेजी, कि आजो के Secretary Capital Authority and Development है, कि आप बिरोक्रेट भी हैं, लेकिन कलम दोस भी हैं, और मीडिया को, अदब को, अदब लटीब को समझते हैं, तो ये भी एजास National Book Foundation को हासिल है, कि अदीबों की मेहिल में वरीदुला खान साथ, और काफी तफ़ा नज़र आते हैं, आर्ट और अदब अदबाई जिन्दगी जो भी रही हो, लेकिन आप उससे अपने आपको रिलेट कर सकें, इसके बारे में ज्यादा तफसीलन और ज्यादा गहराई से चाहाल साब आपको बताएंगे, और अब मैं उनसे कहूंगी कि फ्लीज आप आएं, टाइस पे, और अपने ख्यालात का इजार करें, थैंक यू. या फिर रेटाइर्मेंट के बाद, ये एक ऐसा राजख है, जिससे आरिफ राना ही परदा उठा सकते हैं, आदा कुआ के अफसाने बहुत दिल्चस्प हैं, यहां दिल्चस्पी से मुराद काबले मुताला हैं, और किसी भी अद्वी किताब की सबसे पहली और बड़ी कर दे कि अभी गोष्ट जरा कचा रहा गया है, स्यद एथ शाम हुसैन ने अपने एक मजमून में लिखा था, खारजी मजाहिर अगर शिद्दत ए इसास की भटी में पिगलाए न जाएं तो वो महस एक अखबारी रिकोर्ट बन कर रह जाते हैं, इस हवाले से देखा जाए तो आरिफ राना के अफसाने शिदत ए एसास की भटी में पिगले हुए दिखाई देते हैं, मुझे इन अफसानों को पढ़ते हुए जिस चीज़ का शिदत से एसास हुआ है, वो है इन अफसानों का इختसार, इختसार अफसाने की खूबी ख्याल किया जाता है, अलबता एक कि दायत में राना साब को जरूर दूँगा कि उन्होंने अपने अफसानों में अपने प्रोडूसर होने का मकमल सबूत दिया है, यानि हर अफसाने की पंच लाइन का खास दौरबार ख्याल लगा है, आदा कुएं के अफसाने सादा मगर दिल्चस्प बियानियां दूसरा ये कि वाकियात का आपस में फित्री रप्त हो और किरदारों के साथ भी उनका रप्त मनतकी हो, इस हवाले से राना साब का असलूप खूबसूरत और पुर रसर है, वो वाकियात के इन्तखाब में यकीनां फनी जोग का सबूत देते हैं, हन्री जैम्स ने कहा था, अगर कोई फनकार अपने फन में जिन्दगी का हलका सा अक्स भी पैदा कर दे, अलिवियन्स अफ लाइफ, तो हम उसे असानी से कामयाब करार दे सकते हैं, और आरिफ राना साब इस हावाले से हमें पूरी तरह कामयाब दिखाई देते हैं, मैं इसकदर खुबसूरत अफस नाम या उसका रंग आ रहा है तो वो भी आपको अच्छा लगता है, या तो ये बहुत मुझे बड़ा खुबसूरत ये लगा, तो लेट सी के सरमसहभाई ने आरिफ राना की तहरीरों को किस तरह देखा है, महबूब जफर साब आपसे गजारेश है कि आप डाइस पे जो जहां बैठ जाता है, एक मेफिल वर्पा हो जाती है, और जहां जाता है, एक डास्तान छोडाता है, रिंड जो जर्फ उठा लें, वही सागर बन जाए, जिस जगा बैठ के पी लें, वही मेफाना बने, आरिफ राना साभ के पोडूसराना करनावों के हम बहुत देर से काईल हैं लेकिन अफसाना निगारी का जोहर उन्होंने हमसे छुपाए रखा हमारी इस बेखवरी ने उनकी अफसानों के मजमुए आधा कुए ने हमें यक्दम हैरान कर दिया मैं इस किताब को किसी तनकिली हवाले में पेश करता हूँ ये अफसाने दरसल हमारी अद्वी रवायत से जनम लेते हैं न तो ये मगर्ब की अलामत निगारी और जजदिये से मतासिर हैं और नहीं ये किसी तरकी बदन तहरीक के पैदावार हैं इनका तो अपना ही एक मौसम है जो बहार की तरह थोड़ देर के लि किया है और उनकी इफसार पसंदी ही थिकायात की चान है शक्सपेयर ने शायर इसी लिए कहा था कि बरेवेटी इस दसोल आफ विट आरिफ राना लिखते हैं अफसाना दरसल हकीकत की कोक्ट से जनम लेता है मेरी कहानियां अपनी धर्ती पर बसने वाले अज़ाबों के गि लेकिन मेरे नजदीक यह हकीकत निगारी जब मुख्तलिफ अमल से गुजरती है तो इससे कई स्टारे बनते चले जाते हैं इन अफसानों के किरदारों को आरिफ लाना ने अपनी चंद स्ट्रोक से एक मसवर की तरह पोर्टेर्स में बदल दिया है हम एक ही नज़र में इन किरदार इस्टारों में बदलना शुरू हो जाते हैं डाक्टर धटना का जाली होना और नहोना किसी असल डाक्टर की गर्मवजूदगी में जाली को अस्री समझना हमारे मुल्क की आवाम की बेवसी का इस्टारा बनता है जहां जाली और अस्री का इंत्यार दूला जाता ह भूरा मस्थ बच्चों से पत्थर खाने वाला एक मजजूब अपने अंजाम तक पहुंचते पहुंचते पूरी काइनात की तखलीक का इस्तारा बन जाता है अरिफ राना के सफसानवी मजमुवे में कुल 26 कहानिया हैं और हर कहानी में हमारे सामने एक नया मनजर खुलता है नय किरदार सामने आते हैं ज्याततर कहानियां दिहात के पसमंदर में दिखे गई हैं गाउं की रुमानवी खिदा में ठकी चुकी महबदों की सरगोशियां, चोधरियों और जागरदारों की मकारियां और जल्म, भांडों, मिरासियों की जुकतें, इंसानी रिष्टे और फित्रत की मासूमियत हमें जगा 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 नजर आती है राना साब अपनी इन मुखसर तहरीरों में ऐसा ऐसा जम्रा लिख जाते हैं, जो हमारे जहन में देर तक गुईता रहता है जागिदारी इखलाकिया के बंदोनों को तोड़ती हुए, वो लिखते हैं, कोट, उसी लिख में बीजी के जोड़ार कड़क दिलों की धरकरें तेज कर गई और बादलों की घंगरच से जरो दिवार खिल गए, फिर सावन की घटा इस जोर से बरसी के जल्थल हो गया, तबती हुए धरती धंडी होकर फुर सुकून हो गई, रिष्टे नाते, दोस्तियां, सब तुफानी बारिश अपने साथ बहा ले गई, वैसे भी मैं कौन सा पर खटा है, यह कुझी कहानी है, कालियां एट्टां ते काले रोड यह कहानी है, एक कहानी बादल बरी, कहानी का आफरे जम्रा देखें, कोट, मौके के गवा की अदम मौद्धी के सबब, तालिब बादल बरी हो गया, वैसे भी बंदूग बरदार मुझरिम, अजालतों स हमेशां बादल बरी हो जाया करते हैं, आरिफ राना कहानी का अफ्तपाम ऐसे ड्रामाई फिकरों से करते हैं, जिससे कहानी खत्म नहीं होती, बलकि हमारी दात का हिस्था बन जाती है यहां मौजूद तश्रीफ फर्मा अहबाब जाहर है अदब और अधीबों से तालुक और दिल्चस्पी रखते हैं और जो इस कैफियार इस मौसम और इस हालत के अंदर अभी तक मुतमक्न है बलके बराजमान ने उसे अंदाजा लगाया जा सकता है उनकी इस शुबे से दिल्चस्पी और इन अहले कलम से वाबस्तगी का राना साहब न जा शायरी की वो रावल पिल्ची में क्याम के दौरान की और जिन हालात में की मैंसकानी शाहिद हूँ उनके बेश्मार गीत महरूफ गुलुकारों ने गाए और वो मकबूल भी हुए लेकिन उन्होंने कभी अपने शेरी मजमुए की अशाथ के बारे में नहीं सोचा अलबता अफसाना निगारी का बाकाईद आगास उन्होंने सिड्नी में क्याम के दौरान किया अफसाना के पहले मुझमुए आदा कुधूर में शामिल अफसाना ने उनके मवजवाथ, उनके किरदार और मकालमे दरहकीकत लाना साहब की असल पहचान और शनाक है इन अफसाने में शामिल कम बेश तमाम किरदार हकी और पूरी शिद्ध के साथ अपना वजूद रखते हैं इन में कोई गैरमावराई किरदार नहीं, कोई ख्याली मन्जर नहीं, कोई मस्नुई चिरा नहीं किसी भी अफ्साने में मुश्किल, पेचीदा और भारी भारी आफास और जमलों से खारी को मतासर करने की कोशच नहीं की गये है और नहीं अपनी दानश्मंदी और इलमियत के जर्ये को मरूब करने की कोशच च्ति की गये है किरदारों के रविये का अमीग जायजा लिया जाया तो अंदाजा होगा कि राना साहब के मुचाहिज़े की कुवत और यादाश्ट कितनी शांदार है राना साहब गुनादी तोर पे एक दियाती शक्स हैं और उन्होंने अपनी शनाख को कभी भी किसी भी मरहले पर छुपाने की कोशिश नहीं की उन्होंने जिन्दगी के 40 साल शो बिस्की चमक्ती दिमक्ती जिन्दगी में गुजारे लेकिन अपने अंदर के दियाती और भोले भाले आरिफराना को मरने नहीं दिया वो आरिफराना आज भी उनके अंदर हुमक हुमक कर अपने जिन्दा रहने का एसास दिलाता है और जब कभी शारी तकाज़ की मजबूरियों के तहर तो कोई मसलिहत या मुनाफ़त करते हैं तो वो ही उनके अंदर का आरिफराना बिलग बिलग के रोता भी है जिरे नदर मजबूए आदा कोई में शामिल तमाम अफसाने नोंने आस्टेलिया में लिखे लेकिन उन तमाम अफसानों की किरदार गाउं और जिहाद के हैं या फिर अपने शहरों के किसी अफसाने में नाइट कलबों मगर्बी तर्द मौचरत खुद पर फिजा हो जाने वाली गोरियों के एक लिखे कहानिया नहीं हैं ये सब कुछ राना साथ की अपनी मिट्पी और अपने लोगों के साथ कभी नाख़त में होने वाली कमिट्मिट्मिट की खमाजी करती है आदे कुए में शामल अफसाने के माज़ुआत, उसलूप और मुकालमों का इजहार बजाता है उसलिया गाहि करें है के वो तमाम वाकात जो मुसनिश की नजरों से घुजरे, मुशाहिदों में आए यया फिर वो खुद इन वाकाता का किसी ना किसी हवाले से हिस्ता रहे उन्हों ने इन वाकियात को फिसादे खलके खुदा और अज़वाजी फिसादा से फर्जी करदारों का नाम लेकर तहरीर किया है और बगएर किसी तमहीद के सिर्फ इतना कहना चाहूंगी और अब तारीक अजीज साहब अजीजाने मन मैं जब लहौर से चला हूँ और मेरे साथ मेरे साथी मिया मुहम्मद मुनीर हम दोनों को बाखुदा कुछ पता नहीं था कि हम क्यों जा रहे हैं सिर्फ इतना पता था कि आरिफ राना ने बुलाया है तो जाना है लहाज़ा मैं और हम लोग आ गए ये जो दोस्त यहां बैठे इत्फाक को हो गया कि मिल बैठे हैं ये सब वो लोग हैं जो पाकिस्तान में टेलिवीजिन की बुनियाद के पत्थर हैं और एक कैसी खुबसूरत बात है कि जिसकी निगा जाती है उसकी निगा मनारों पर जाती है कि ये मिनार कितना खुबसूरत है इसकी गुलाईया कितनी अच्छी है ये कितना अच्छा बना हुआ है किसी की निगा उदर नहीं जाती कि इस पूरी बोजल इमारत का बोज किन पत्थरों ने उठाया हुआ है जो जेरे जमीन है और जिन पर जमाने की पता नहीं कितनी गर्द जम चुकी है किसी को पता नहीं होता वो ऐसे ही लोग होते हैं आगा नासर जैसे आरिफराना जैसे ये अपने दो वकार रजीम जैसे और चलिए अपना नाम भी ले देता है वैसे इस बात पर हमेशा मेरा फखर रहेगा कि मैं बर्रे सगीर पाको हिंद का पहला टेलिविजन नहुसर हूँ पहला न्यूज कास्टर हूँ और उन पहले लोगों में शामिल था जिन्नों ने इसकी बुनियाद रखी आरिफराना साहिब किताब हो गया असल में ये मुझसे जलता बहुत है मैंने अंदाजा किया क्योंके जिन दिनों मेरी शायरी की किताब चपी है तो इसको किसी पल चैन नहीं था हर वक्त किताब देखके जरा फुलानी तो सुनाओ वो मैं सुना देता था मंटगंब्री में एक दफ़ा साहिवाल कहते थे मैं और ये राना जारे थे लहौर बाई रोड तो मंटगंब्री मेरा पुराना शहर था ऐसे ही रुमेंटिक साह हो गया मैं इनका अपना शहर देखते चलें वहां पुराने कुछ दोस्त मिल गए तो बैट गए चाह की पहली आगई कप शब ये ये तो उन्होंने का कि सुना तुरी तेरी किताब आगी है कुछ शेर सुना अच्छा वो मैंने का यहां और भी तो कुछ दोस्त बैठे खेर एक दो जगा मैं भूला तो इसने लुकमा दे के मुझे साहरा दिया के शेर तेरा ये है उसके बाद एक ने कहा राना साब तो अनूते तार्ग साब ते सारी शेर याद ने अब ये शोख क्या कहता है कहता मैंनू तो भी याद ने जड़े हुने ने कहने ने ये फिर हमारा साथ शोबिस में ये जो निलामघर के नाम से एक प्रोग्राम जैसा बुरा भला था ये प्रोग्राम शुरू कैसे हुआ मैं और आरिफ राना कराची की सदर में मार्किट में स्टोर्स में इदर उदर जाके वो उनको समझा रहे हैं कि जी आप हमें अगर रेडियो दे दें तो आपका हम नाम लेंगे फिर ये होगा अशुर्त है और ऑजी आपकी कोई बास सभी निया की आती ए आपने क्या मैं फिर लगा ऒुब लगा हुआ हूं ये भीthing लगा हुआ है और काका ओए एक बैंड दा रेडियो दे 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 जा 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 जो यूं आप से एक बैंड का रेडियो बागा आपने दो कमीजे भीज दी आपने कुछ चार कलम पैन से इस तरह से चीजें इकटी हुई और हम इसमें जरा भी हमारे दिल में शक नहीं था के हम नाकाम होंगे मैंने का रहना कभी यह उदास हो जाता था कि यार किसका जिपए गए हैं कभी में बद्ल हो जाता तो यह मेरा होसला बढ़ाता कि हफते दी गाल लै मैं कि अच्छा चलोँ ठीक है खैर मांगते मांगते दرجूजागरी करते करते प्रोग्राम रेकॉर्ड किया ओनिर गया और कमो बेश दो साल तक नमबर वन खड़ा रहा जितना भी इस प्रोग्राम का हुस्न था उसके जम्दार आदे से ज्याद़ साट फीसद आरिफराना को मैं इकरार करता हूँ चालिस फीसद तारिक जीज़ की अपनी मिहनत थी लहाज़ा काम चलता गया उसके बाद वक्त आगे वक्त की सबसे खुबसूरती यही है कि यह ठहरता नहीं गुदर जाता है गुदर के आजाता है हम समझते हैं कि वक्त गुदर गया हालनके हम खुद गुदर रहे होते हैं उसके बाद मेरी दूसरी किताब आई वो सियसी थी दास्तान उसका नाम था वो भी मैंने इसको दी मेरा खेल है मैंने दी अब जब यह आया है तो यह असबाब जहालत साथ ले आया है यही चराग लाला फरूजा नहीं हुआ जलती रही है शब्नम शादाब रात भर आरे फराना यही नहीं नहीं बन जाते और जिनके दादा देखते तारिक अजीज यहीं नहीं बन जाते इसके लिए खुश्क सेरों तने शायर में लू होता है तब नजर आती है एक मिसरा तर्ग की सूरत मेरे एक दोस्त नहाएं नहीं फरमाया था कि यह अजीब बात है कि एक शक्स जो सिडनी में रहता है और मुलक मुलक में के लोग वहां आते जाते हमारी और उस तहजीब के दरमयान एक बड़ी दिवार खड़ी है लेकिन आरिफ राना जब अफसाना लिखने बैठता है तो उसके सामने वहां की ना किसी गोरी का तजक्रा है ना उनकी सकाफत का तजक्रा है ना उनके पब्स का तजक्रा है ना उनके मेखानों का तजक्रा है ना उनके मेखारों का तजक्रा है तजक्रा है तो अपनी जमीन का और अपनी नीली का और अपने आदे कुएं का आरिफ राना के आखरी बात मैं कहके मैं यहां से हट जाओंगा एक तो यह के आरिफ राना तेरा हुकम था हम आ गए और दूसरा यह है के आरिफ तबकात के खिलाफ है तबकाती जिन्दगी के यह शदीद उसका मुखालिफ है यह कहता है के रोटी अगर एक है तो आदी आदी कर लो यह क्या के एक बन्दा पूरी खाले दूसरा बैठा भूका नदीदों की तरह देख रहा है माशरे में जब उंच नीच होगी माशरे में जब दौलत की तकसीम एक सी नहीं होगी एक सी तो हो नहीं सकती लेकिन वो जो बुन्यादी जरूरियात है इनसान की वो तो हर हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो उसको पूरा करे अगर वो उसको पूरा नहीं करती तो इसका मतलब है कि वो नाकाम लोग है नाकाम हुकूमत है उसको लोग बदल दिया करते हैं लहाजा लेकिन इसकी ये कहानियां पढ़ते हुए आप इस मेरे एक फिक्रे को जहन में जरूर रखिएगा कि ये तबकात के खिलाफ है नीली जब गंडासा उठाती है और चौदरी की गर्दन लफसों में नहीं लिखा हुआ लेकिन कहानी खुद कह रही है कि अब ये हो गया है और आखरी जो फिक्रा लिखता है कि मेरी इस दब की कीमत गोबर का एक टोकरा यहां आकर कारी सोचने पर मजबूर हो जाता है कि ये फिक्रा उसको जिन्दगी की किन किन तल्ख हकीतों की तरफ ले जाता है मैं दौा करता हूँ कि मेरा दोस्त इस से भी बेहतर लिखे इसके प्रेमचंद से पहले वाली जबान और प्रेमचंद और आज के मंट्रो और ये इसमत और ये सारी ये आज के योग हैं इंतजार हुसैन और ये सारा आज के नوجवान को ना वो जबान पड़नी आती है शो दूर्दू जिसको कहते थे फार्सी आमेज और अरबी आमेज आज का नوجवान इस तरह की जबान चाहता है जो आसान जबान इसमें लिखी गई है आसान लेकिन पूर मख़स और पूर असर लहाजा मैं ये आदा कुवान लिखने वाले आरिफ राना को लाखों मुबारक बादें आप सब की तरफ से देता हूँ और मैं कोशिश करूँगा कि अगले हफ़े चौनसट मुलकों में आरिफ राना की इस किताब का यूं तारुफ करवा दूँगा वक्त वो मैं अपने शोव में बात कर दूँगा जी और बाकी आरिफ राना अगर तुमारी बुराई में कोई कसर रह गई हो तो माफ कर देना हैं बहुत शुक्त लेएं सदार्थी कलमात के लिए जनाब आगा नासिर साफ खातिनों अज़ात आरिफ राना से मेरी मुलकात बहुत पुरानी हैं हम पीटीए में साथ-साथ काम करते हैं कि आरिफ राना एक निया निडर और हौस्टा मंदा आती हैं और साफ-साफ बात कर कि उक्से सीनियर उसे बचते थे और के खौवजदा रहते थे क्यों हो किसी लगी रिक्षी पर बगार बात कहने का आदी हैं यो तो आरिफ नानाथ टीवी में हर किसमी के प्रोगाम प्रोडूस करना ते लिए बन्याली तो पर मुनासिब था लगी उसका खास रुजार मु प्रोगाम प्रोगाम पेश किये लेकिन अस्ति स्वारुक्सूरत उसे तारिफ अजीज के प्रोगाम इंजाम कर सकते हैं मुझे आरिक राना के दो बहुत से उसा आपका इन था तो ये रच्छा शायर अच्छा महबर और तो बूसर ये बारों नहीं था तो ये प्रहन में दोगाम अब उसी किताब में जो गुजिश्टर भट्रव में जो मिली है उसी कहानिया भूई कि यह फुजवार है जो अच्छी कहानिया देखता है मैंने सारी तो नहीं और इस किताब में शाभी बहुत से उसके अच्छा नहीं करें नहीं पर सेर हासल पस्रा करने का तो यह वाकर नहीं है और जो मैंने महसूस किया तो मुक्तसर अच्छा बेता हुआ है अरिक कुर्णा एक इक इक इसार पसंदफ्तारा में जा रहे हैं जो बहुत मुश्किल पाता है उसकी कहानियां मदुआत और रोजमराद के माहौल से अपस्की दिए इन कहानियों के सारे ही करदार माहौल पर नवारी जिन्दददी के करदार जबान आसान प्रेम है लहादा पड़ने वारे को कोई मुश्किल नहीं है कि अश्किल नहीं हैं तो सारे अजिज़ा मुश्किल नहीं हैं जो अच्छी कादम हैं नहीं चाहद के किताब के इतदा में जिन्दद रुणवार्श ने लिखा है कि इनकी बेश्तर्द्दू रुणानी ने पिहाद की कोक्स जर्म कि यह एक हरान गुन बात है मैंने समझता आपकी यह कोई हरांगों बात है। मेरा खाल है कि एक अच्छे तक्वीशकार के लिए इसी मक्सूस महौल तक्वाम की दिए गोश्मी निए। मैं आरिफ राना को इन छोटे-छोटे पजारों को जोगी बड़ी-बड़ी कहान है कि तक्वीशकार को दिए गोश्मी निए। तमाम जो हमारे स्पीकर्स थे और सदर साथ उनकी जो राए थी इस किताब के बारे में उसको सुना। मैं फर्दन फर्दन शुक्रिया अदा करना चाहूंगी मौतरमा फरीदा राना सहाब और मौतरम आरिफ राना सहाब का कि आपकी वज़ा से ये तक्वीश जो है इसका वजूद आया लेकि लिए कि सबसे ज़्यादा शुक्रिया नैशनल बुक फार्मडेशन का और आई होग के डॉक्टर इनाम-ul-Haq का जो टीम है उनसे बहुत खुश होती होगी जिके वीकेंड पे भी वो इतना जादा काम करते हैं सब और तारिक अदीर सहाब, अर्शद चहाल सहाब, महबूब जखर सहाब, रफीद ताहिर सहाब और आगानासिर सहाब आपका बहु अर्शद